असलाम लेकम दोस्तों मैं मैं अलेक्समिल्ला बैंक पोर्टल चैनल से आज एक नहीं इंफर्मेटिव वीडियो के साथ 1 अक्तूबर 2024 को स्टेट बैंक आफ पाकिस्तान ने एक सर्कुलर इशू किया है जिसमें Deposit Protection Corporation ने जो Depositors की लिमिट है Deposit की उसको इन्हांस कर दिया है इस सर्कुलर से पहले जो Depositors थे जिनके पैसे बैंक में पड़े हुए हैं उनकी जो Deposit Protection थी वो 5 लाक रुपे तक थी कि इन केस आफ डिफार्ट या बैंक कोई फेल हो जाता है तो उस सुरत में जो State Bank of Pakistan ने Depositors को जो Protection दी हुई थी उसके मताबक 5 लाक रुपे तक का Deposit आपका जो था वो बैंक में महफूज था लेकिन 1 एक्टूबर 2024 को State Bank of Pakistan ने एक नया सर्कुलर इशू किया है जिसके मताबक Deposit Protection Corporation ने जो Deposit गरंटी है वो 5 लाक से बढ़ाकर 10 लाक रुपे तक कर दी है Deposit Protection Corporation ने जो गरंटी अमाउट है वो अब 5 लाक से बढ़ाकर 10 लाक रुपे तक कर दी है गरंटी की नई जो 10 लाक रुपे की रुपे की रुपे मुक्तस की गी है इससे जो हमारे मुलके Depositors हैं उनका तकरीबन 96% जो Depositors हैं उनको मुकमल तहफ़ज मिल जाएगा यानिके उनका 96% Depositors हैं हमारे मुलका उसके पैसे तकरीबन 10 लाक रुपे से कम होते है Depositors प्रोटेक्शन स्कीम का बन्यादी मकसद यही है कि जो Depositors हैं उनके जो मुफदात हैं उनका तहफ़ज किया जाए और बेंकारी के शुबे पे उनका जो इतमाद है उसको मुजीद मुस्तहकिम किया जाए और इस तरह मुलक में माली इस्तहकाम को भी मदद मिलेगी Deposit Protection की यह सहुलत तमाम जो एहल Depositors हैं उन पर लागू होगी और इसकी मद में बेंक किसी भी किसम की कोई फीस भी आपसे चार्ज नहीं करेगा गरंटी की रकम या जो महफूज शुदा Deposit की रकम है यह उसी सूरत में काबले अदाइगी होगा जब State Bank of Pakistan किसी भी बैंक को फिल्ड डेकलेर कर दे यानि कि State Bank of Pakistan जब किसी बैंक को नकाम करार देता है इसके इलावा रकम की अदाइगी किसी सूरत नहीं होगी यानि कि अगर आपके साथ कोई फराड हो जाता है वो इस मद में नहीं आएगा अगर कोई बैंक नकाम हो जाता है या वो डिफाल्ड कर जाता है एज बैंक और State Bank उसको फिल्ड डेकलेर कर देता है नकाम डेकलेर कर देता है तो उसी सूरत में इस रकम की अदाइगी आपको मुम्किन होगी मजीद इंफरमेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकॉन के बटन को दबा दें आपके लिए बहुत सी द्वाएं अपनी द्वाएं में याद रखें अल्ला हाफिज